नमस्कार, Laxmi Narayan Jyotish Kendra में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा विषय हस्त रेखा से संबंधित कुछ चीजें मैं बताने के लिए उपस्थित हुआ हूं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो व्यवसाय करना चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो व्यवसाय कर रहे हैं। कुछ ऐसी रेखाओं पे आज हम बात करेंगे जो ये दिखाती हैं कि व्यक्ति एक कदम आगे, दो कदम आगे चलता है और तीन कदम पीछे हटता है। निर्णय लेने की क्षमता में वो कमी करती हैं। जो रेखाएं मैं बताऊंगा, अगर आपके हाथ में वो रेखाएं हैं तो कोशिश ये करिएगा कार्य क्षेत्र में अपने काम से प्रेम करिए। कार्य क्षेत्र में बहुत ज्यादा किसी पे भरोसा मत करिए, अपनी आंख कान पे ज्यादा भरोसा करिए, नहीं तो जीवन में धोखा खाएंगे। कुछ ऐसी रेखाओं पे भी बात करेंगे कि जैसे रोने की आदत होती है, सब कुछ है, घर है, गाड़ी है, वाहन है, सब सुख है, फिर भी अरे मेरे पास तो कुछ है ही नहीं, मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया, सब कुछ ठीक चल रहा, फिर भी मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया। कुछ ऐसे लोगों पे भी बात करेंगे। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास कम होता है, फिर भी रोकने की आदत नहीं है, आत्मबल है मुझ में। मुख्य रूप से मानसिक और धन के नुकसान से संबंधित चीजों पे बात करेंगे। और शनि और चंद्रमा मुख्य कारक ग्रह इनके कहलाते हैं, शनि और चंद्रमा। जन्म कुंडली में भी अगर कहा जाए शनि और चंद्रमा का संबंध, खासकर अगर कहें चतुर्थ भाव में, तृतीय भाव में, चतुर्थ भाव में, द्वितीय भाव में, अष्टम भाव में और कहीं ना कहीं द्वादश भाव में बनता है, तो ऐसे लोगों के साथ समस्याएं समय समय पे आती हैं। उन समस्याओं की चर्चा करेंगे हाथ के अनुरूप, ठीक है, हाथ के अनुरूप जो है कहीं ना कहीं उन सभी चीजों पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले कुछ चीजें मैं हाथ में बताता हूं, ध्यान से समझिएगा। ये हिस्सा आपका सीधा है, ठीक है, सीधा मतलब जैसे गोलाई में है, ये सीधा है, ऐसे समझ लीजिए। ये हिस्सा आपका सीधा है और ये हिस्सा आपका जो है हाथ भी कहीं ना कहीं दबा है। मन हमेशा अशांत रहेगा, मन से ऐसे लोग कमजोर होते हैं, छोटी छोटी बातों पे भावुक हो जाते हैं। व्यवसाय में भावुकता नहीं होनी चाहिए, व्यवसाय में भावुकता नहीं होनी चाहिए। दूसरों पे आश्रित होते हैं ऐसे लोग। अगर कहा जाए मदद करने का एक आ, कहते नहीं कि उतनी मदद करिए जितना आपके लिए जायज है, ये ऊपर वाला भी कहता है, मैं ही नहीं कहता हूं, ऊपर वाला भी कहता है, ठीक है। अपनी कमियों को छुपाने के लिए कोशिश करते हैं और कहीं ना कहीं दूसरों पे डिपेंड हो जाते हैं, जिसके कारण अपनी चीजों का नुकसान कर लेते हैं। व्यवसाय से संबंधित चीजों में ये बेहद महत्वपूर्ण है। अगर ये सीधा है और पतला हाथ में है, अगर उसमें पसीना भी आ रहा है तो ये बेहद खराब है। ये अगर कहा जाए तो बेहद खराब है। एक बात, अब रेखाओं के आधार पर मैं बताता हूं आपको कि कैसे आपको जो है इसका आकलन करना है। यह भाग्य रेखा है। भाग्य रेखा चंद्रमा से एक रेखा भाग्य रेखा पे जाए, मैंने पीछे बताया बहुत अच्छी रेखाएं हैं, एक दो तीन अपने आप में एक राजयोग के समान होती हैं, जीवन में सभी प्रकार के सुखों को दिखाती है। वहीं पे ये पुंछ टाइप का बन जाए, ये अगर पुंछ टाइप का बन रहा है इस जगह पे, ऐसे लोगों को अनजाना डर, फोबिया, कहते नहीं कि निर्णय नहीं ले पा रहा हूं, बड़े कंफ्यूज रहते हैं जीवन में, एक डर सा बना रहता है, रोने की भी आदत होती है, अरे मेरे पास भले ही सब कुछ है, मेरे पास कुछ नहीं है। ये कहीं ना कहीं धन से संबंधित चीजों में नुकसान को दिखाता है। ऐसे लोगों को अति साहसी नहीं बनना चाहिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा साहस नहीं करना चाहिए। आंख कान खोल के और लोगों से राय लेने के उपरांत आगे बढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं आपके लिए फायदेमंद होगा। अगर ये केवल स्टार यहां बन रहा है, स्टार टाइप की आकृति इस जगह बन रही है, स्टार का मतलब होता है छह भुजाएं, छह भुजाएं, ऐसे लोगों को हार्मोनल या गुप्त रोग होता है। पाइल्स की समस्या होती हुई देखी गई है हंड्रेड परसेंट। अगर आपके है हाथ में तो पाइल्स की प्रॉब्लम होगी, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं, भले पीछे ना हो, आने वाले समय में अगर स्पष्ट साफ बन रहा है, ये, ये छह भुजाएं, एक दो तीन चार पाँच छः, अगर इस टाइप से है। नदी नहर पोखर में नहाने से परहेज या सावधानी पूर्वक नहाना चाहिए ऐसे लोगों को हमेशा। जीवन में एक दो बार एहसास हो जाता है कि बच गए आज तो, थोड़ा सा केयरफुल होके नहाइएगा। अगर इस जगह पे त्रिशूल बने, अगर इस जगह पे त्रिशूल बन रहा है, इसका क्या मतलब है? उल्टा त्रिशूल मन में कहीं ना कहीं भ्रम का जाल डालेगा। यह समय के अनुसार व्यक्ति के दिमाग पे असर डालता है, सर से संबंधित कोई बीमारी हो सकती है। यह कहीं ना कहीं मानसिक विकृति को भी दिखाता है, मानसिक पीड़ा को भी दिखाता है। ऐसे लोग अगर नशे इत्यादि चीजें में लग गए तो छोड़ने में बड़ी दिक्कत आती है, छोड़ने में कहीं ना कहीं इस समस्याओं को दिखाता है। ऐसे लोगों को मैं हमेशा कहूंगा कि अपनी दिशा सही रखनी चाहिए। मैं कुछ उपाय अंत में बताऊंगा, अगर इनमें से कुछ भी है तो उपाय जरूर करिएगा, ये आपके चंद्रमा को मजबूत करेगा और कहीं ना कहीं कार्यक्षेत्र में असर डालेगा, कार्यक्षेत्र पे असर डालेगा, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। ये होती है मस्तिष्क रेखा। मस्तिष्क रेखा आपकी जो है चंद्रमा की तरफ आके जो है झुक जाए, ऐसे में कहा जाएगा कि नीचे आना अपने आप में एक राजयोग है, ये अच्छा संकेत, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। मानसिक रूप से व्यक्ति कहीं ना कहीं पीड़ित होता है समय के अनुसार, और पीड़ा कभी-कभी इतनी बड़ी आती है डिप्रेशन में चला जाता है। अगर ये दो भागों में बट जाए, अगर ये दो भागों में बढ़ जाती है तो ऐसे में कहा जाता है कि भारी तनाव मानसिक रूप से व्यक्ति झेलेगा और कर्ज या किसी करीबी या कोई रिश्तेदार नाते तो कोई भी हो सकता है, करीबियों से ऐसे लोगों को बड़ा नुकसान होता है। कहते नहीं है मैंने भरोसा ही नहीं किया था वो मेरे साथ ऐसा कर जाएगा। खासकर सरकारी तनाव शासन सत्ता से संबंधित चीजों में ज्यादा देखा गया है। एक बात, अगर ये रेखा एक आ रही नीचे तो सरकारी तंत्र से लाभ को भी ये इंगित करती है। अगर दो है तो मूड स्विंग को दिखाती है, एक है तो भी करेगा मूड स्विंग, लेकिन दो में ज्यादा होगा। ऐसे लोगों को जीवन साथी से राय लेके आगे बढ़े तो ज्यादा अच्छा है। भले आप माने ना माने उसकी बात, मैं इसको नहीं कहूंगा कि यह आपके ऊपर है, लेकिन सुन लीजिए वो क्या कह रही है, फिर आगे बढ़ जाइए। अगर राहु के क्षेत्र पे गड्ढा है, यह हिस्सा हाथ का बीचों बीच का हिस्सा, अगर राहु का क्षेत्र आपका जो है गड्ढा है और इस जगह की स्किन त्वचा पतली है, अपनी समस्याएं खुद अपने ऊपर बुला लेते हैं, दूसरों की होती नहीं है। जीवन में बहुत रुकावटें आती हैं अगर इस जगह पे गड्ढा है और इसकी स्किन जो है बहुत पतली है। परिवार पे भी ध्यान नहीं देते हैं, लापरवाही करते हैं और काम पे भी लापरवाही करते हैं। ऐसे लोगों को कुछ उपाय मैं अंत में बोलूंगा, वो जरूर करना चाहिए कि जीवन में कम से कम रास्ते आपके खुल सके। देखिए उपाय का मतलब ये बिल्कुल भी, मैं हमेशा कहता हूं 24 घंटे में 48 घंटे में तरह तरह के आप ऐड देखते हैं, तरह तरह के आप जो है प्रचार देखते हैं, कुछ भी नहीं होता है। बहरहाल मैंने तो अपने जीवन में नहीं देखा, हो सकता है किसी ने देखा हो तो बात अलग की है। उपाय से मतलब धन वर्षा भी नहीं करता उपाय की धन वर्षा हो जाए। उपाय से अगर धन वर्षा होगी तो मैं खुद जाके उपाय करूंगा, मैं क्यों इतनी मेहनत करूंगा भाई। ठीक है, उपाय से आदमी को, ईश्वर की भक्ति से आदमी को रास्ते मिलते हैं, एक सकारात्मक ऊर्जा मिलती है। लोग कहते हैं ना मंदिर जाके घंटा बजाने से क्या होगा। मंदिर जाके घंटा बजाने से आपको एक प्रेरणा मिलेगी, आपका दिमाग कहीं ना कहीं ठंडा होगा, बुद्धि कहीं ना कहीं स्थिर होगी, और दिमाग जब ठंडा होगा, बुद्धि स्थिर होगी, तो एक सकारात्मक सोच पैदा होगी। और सकारात्मक सोच अगर कहा जाए तो जीवन में आपको कितनी भी दिक्कतें आए उससे निकलने का रास्ता बतलाएगी। बहुत सारे बेवकूफ़ कहते हैं कि मंदिर बनाने से क्या है और उसमें ये क्या है, आप हॉस्पिटल बना दीजिए और मंदिर में जाके जो है थोड़ा ट्रीटमेंट। अरे ट्रीटमेंट भाई, ग्रह नक्षत्र ही सब कुछ है।
ग्रह नक्षत्र ही सब कुछ है और कुछ भी नहीं है। जो हम लोग सांस लेते हैं, जो सौर मंडल में जो ग्रह घूम रहे हैं, उसी के आधार पर हमारी ग्रंथियां चल रही हैं और ग्रंथियों के आधार पर हमारे हाथ, बुद्धि, पैर, नाखून ये सब चल रहे हैं। मैं बस उन लोगों से यही कहना चाहूँगा कि जानवर चार पैर से चलता है, इंसान दो पैर से चलता है, अंतर कुछ नहीं है। वो भी जानवर है, हम भी जानवर हैं। ठीक है, बस यही कहूँगा, चलाने वाला तो ग्रह नक्षत्र है। बहरहाल ये बहुत अच्छा संकेत नहीं है। परिवार के ऐसे लोगों को ध्यान रखना चाहिए, व्यवसाय से संबंधित चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। मैं उपाय अंत में बताऊंगा। इसके बाद ये अपने आप में अद्भुत राजयोग, बेहद अच्छा, चीज़ों को दिलाने वाली, चीज़ों को बतलाने वाली, दो फाड़ में बढ़ गई। जितना अच्छा था उतना ही खराब हुआ, एक नीचे से और फाड़ में आ गई। ऐसे में कहा जाएगा चंद्रमा पर्वत से मंगल पे जब भी रेखा जाए, नीचे से, ठीक है, दो फाड़ में और ऊपर से दो फाड़ में बटे, ऐसे में ये कहा जाएगा व्यक्ति दो कदम आगे बढ़ता और चार कदम अपने आप को पीछे घूम खींचता है। ऐसे लोग कभी-कभी अति साहसी हो जाते हैं और वाद विवाद में फंस जाते हैं। वाद विवाद में ऐसे लोगों को अपने आप को हमेशा बचा के चलना चाहिए। बेवजह के वाद विवाद से ऐसे लोगों को दूर रहना चाहिए। उतने ही किसी को एडवाइस करें, उतनी ही किसी को राय दें जितना जरूरी हो। दूसरे के फटे में टांग नहीं लड़ाना, लड़ाना चाहिए, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है, उसमें कहीं कोई संदेह नहीं है कि दूसरे के फटे में टांग लड़ाने का कोई मतलब नहीं। बाकी मैंने बताया था अगर एक रेखा है बहुत अच्छा है, संपत्ति, धन, मकान, मकान से संबंधित चीज़ें, इन सभी चीज़ों को ये इंगित करता है, दिखलाता है। अब मैंने जो भी रेखाएं आपको बताई, अगर आपके हाथ में है तो ये उपाय करिएगा, अगर नहीं भी है तो भी उपाय करिएगा। अपने सूर्य और कहीं ना कहीं चंद्रमा को बलि करिए। करना क्या है ये ध्यान से समझिएगा। एक एक तरीके, एक एक बिंदुवार मैं सरल सरल से उपाय बता रहा हूं जो आप आराम से कर सकते हैं। महादेव की आराधना करें, जितनी कर पाए उतनी करें। वो आपको पैसा नहीं देंगे, वो पैसे से संबंधित या कोई तनाव से संबंधित चीजों के लिए रास्ता देंगे। मतलब उस दिशा में आप जाइए, एक सकारात्मक आपकी सोच देंगे, उस दिशा में आप जाइए, वहां से आपको जो है कहीं ना कहीं आराम मिलेगा। देखिए, पूर्णिमासी से तीन दिन पहले और पूर्णिमासी के तीन दिन बाद, पूर्णिमासी से तीन दिन पहले और पूर्णिमासी के तीन दिन बाद अपनी छत पे, आंगन में, पोर्च में, कहीं पे भी आप खड़े हो जहां से आपको चंद्रमा जो है दिखे, एक पानी की थाल ले लीजिएगा, उसमें पानी भर लीजिएगा, उस चंद्रमा को आपको जो है थाल के अंदर देखना है। आराम से बैठिए, उस समय पे कुछ मत सोचिए, आराम से, धैर्य से, तसल्ली से बैठ के बस उसको निहारते रहिए, ठंडे मन से, खुश होके।
ये नहीं कि रो धो रहे हैं, ये से नहीं, खुश होके योगा जरूर करिए। सुबह के समय हो सके तो घास पे जरूर टहलिए। पांच तुलसी के पत्ते उसको साफ करके जो है प्रतिदिन सुबह के समय खाली पेट जो है खाना शुरू कर दीजिए। रात में एक मीटर से दूर ना हो, एक मीटर की दूरी में थोड़ा सा जल ले लीजिए, पानी अपने सिरहाने जो है रख के सो जाइए। सुबह उठने के बाद किसी भी पौधे में डाल दीजिए। ऐसे लोगों को फिरोजा, कोई राशि के हों, यहां पर मैं राशि की बात नहीं कर रहा हूं, यहां मैं हाथ की बात नहीं कर रहा हूं, मैं यहां पर कोई लगन की बात नहीं कर रहा हूं कि कौन सा लगन आपका, कौन सी, उससे मतलब ही नहीं है। फिरोजा रत्न होता है, फिरोजा अपने रत्न आ, <clears throat> अपने वजन के अकॉर्डिंग, मान लीजिए आपका साठ किलो, ठीक है, पैंसठ या साठ या पचपन के आसपास है, तो नौ दस रत्ती का चांदी में बनवा के पेंडेंट पहन लिए। सत्तर पचहत्तर या पचासी अस्सी के आसपास है तो मान के चलिए जो है ग्यारह बारह रत्ती का जो है चांदी में बनवा के पेंडेंट में पहन लीजिए। सौ किलो वजन है तो लगभग मान के चलिए चौदह उदा रत्ती के आसपास चांदी में बनवा के गले में पहन लीजिए। महादेव की आराधना करिए। बाकी अगले वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी। एक अमृत काल चल रहा है प्रभु श्री राम का। मैं उम्मीद करता हूं कि इस अमृत काल को साक्षी होंगे आप। आप देख पा रहे हैं, इस बात के साक्षी हैं कि आपके समय पे जो है ये मंदिर बन पाया। ईश्वर आप सभी को सद्बुद्धि दे, मैं बस ये कहूंगा, और जो इच्छाएं हैं उसकी पूर्ति कराए। अगले वीडियो में फिर भी आप फिर सभी आप सभी से मुलाकात होगी। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।